अनुपमा ने उठाई हिंदू के लिया वास बांगलादेश के हालाद बत से बत्तर लगातार बांगलादेश में हो रही है हिंदू से उत्पीडिंता नमस्कार मेरा नाम है सचिन नाठोड और आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया आज हम बात करेंगे कि कैसे बांगलादेश के हालाद बिगरते ही जा रही है बांगलादेश के हालाद किसी से भी छिपे नहीं लगातार बांगलादेश से हिंदूओं के साथ घटनाओं की वीडियो और खबरे सामने आ रही है इसी बीच अनुपमा शो स्टारर रूपाली गांगुली ने बांगलदेश हिंदूओं के लिए अपनी आवाद उठाई TV आक्टरस रूपाली गांगुली का एक ट्वीट वैरल हो रहा है उनका ये ट्वीट बांगलदेश की तराफूर सिती के बीच आया है उन्होंने अपने ट्वीट में बांगलदेश हिंदूओं को लेकर अपनी चिंता व्यक्त की उन्होंने इस ट्वीट के जरीए अपने फैन से कहा कि सब के साथ खड़े होकर आवास उठाने का वक्त आ गया है शेक हसीना बांगलदेश छोड़ कर आ गई है ऐसे में वहां के तनाव और हिंसा की खबरे सामने आ रही है इसी बीच ये भी आरोप लग रहे हैं कि बांगलदेश में बांगलदेशी हिंदूओं के साथ हिंसा की जा रही है इनी आरोप बोगों लेकर रूपाली गांगुली ने अपनी चिंता व्यक्त की रुपाली गांगुली ने 7 अगस्त को अपने हैंडल पर ट्वीट कर लिखा बांगलादेश में हिंदूओं के उत्पीडिंता की खबरों से मैं बहुत ज्यादा परिशान हूँ मेरे पिता की जड़े वर्तमान के बांगलादेश से जुड़ी हुई है इसलिए अलप संक्यों को पर लगातार हो रही अत्याचार और हिंसा के बारे में मैं सोच कर डर जातीगी ये समय है दुनिया के हर इंसान को बांगलादेश में असहाई और कमजोर अलप संक्यों की सुरक्षा के लिए आवाद उठाने चाहिए रुपाली गांगुली ने इस पोस्ट के साथ All Eyes on Bangladesh और All Eyes on Bangladesh हिंदूस भी लिखा लोग रुपाली गांगुली के इस पोस्ट पर कमेंट कर रहे हैं एक यूजर ने लिखा कि रुपाली गांगुली जी से पूछिए कि मड़ीपुर का क्या होगा वहीं एक दूसरे यूजर ने भी लिखा कि अपने देश में अल्प संक्यवों पर हो रहे हैं अत्याचार का आप क्या करेंगी कुछ एक्स यूजर ने लिखा कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं बता दे कि रुपाली गांगुली ने साल दोजार चौबिस में ही भारती अजन्ता पार्टी जॉइन की थी पाँच अगस्त को बांगलादेश की पीम शेक हसीना अपना पच छोड़ कर देश से निकल गई है शेक हसीना की खबर मीडिया में आते ही प्रदस्शनकारियों ने उनके आफिस को गेर लिया और लूटपर बचा दिए बांगलादेश में अब बीस्तिती काफी तनाफपूर है शेक हसीना फिलहाल भारत में पना लिये हुए ऐसे एम जिट्स के लिए देखते रहिए निउस गाने डिया